नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। Welcome to my new vlog. और सुबह के बज गए हैं सवा आठ और काम पे हम सब लग गए हैं। सब क्या, अभी तो मैं लगी और सबकी तबीयत थोड़ी थोड़ी ढिल्ली सी है। आज इनकी भी ज़्यादा है,
नमस्कार जी।
इनको भी जुकाम, एक वो एलर्जी सी चल रही ना बहुत ज़्यादा, वो हो रही, हाँ वो हो रही।
नाक में एलर्जी जो हो रही वो है।
और ईशू को भी कोल्ड हो रहा और फीवर तो नहीं है लेकिन कोल्ड है ईशू को भी और खांसी भी है। और ये दोनों तो थोड़े थोड़े बीमार है, थोड़ा थोड़ा हाल मेरा भी है ऐसा ही, लेकिन फिर भी मेरा काम चल रहा अभी। और गुड्डू क्या पेपर है, गुड्डू अपना पढ़ने लगी है, तो दिखा दूँ आपको। वो अपनी अभी बिस्तरे में बैठ के तैयारी कर रही क्योंकि अभी कल है पेपर गुड्डू, परसों परसों उसका पेपर। और ईशू का भी है पेपर तो, लेकिन ईशू अभी थोड़ी देर में करेगी तैयारी है। और मैं मैं लगी हूँ अपने काम पे, मैंने लगा दी मशीन क्योंकि कपड़े पता ही आपको कलर के बहुत सारे हो जाते हैं और वैसे भी हो ही रहे दो दिन के। और यहाँ कुछ कपड़े मेरे धुल गए, कुछ पड़े मशीन में, कुछ रह रहे। तो मशीन में लगे लगे बस मैं अपना और भी काम कर लेती हूँ। मुझे अब करनी है सफाई। सफाई मैं अब रोज़ अपने आप ही कर रही क्योंकि आंटी तो एक हफ्ते से नहीं आ रही है, एक ही हफ्ता हो गया लगभग उन्हें आए हुए। और झाड़ू पोछा मैं सुबह ही कर लेती हूँ, इसी वजह से नहाने से पहले मैं कहा सुबह ही हो जाएगी सफाई, तो फिर अपना और काम तो होता रहेगा। और तो काम आराम से कर लो बाद में, लेकिन झाड़ू पोछा नहीं नहाने के बाद होता। तो यहाँ बस जब तक कपड़े धुलेंगे इधर मैं झाड़ पूछ कर लूँ और झाड़ू वगैरह लगा लूँ, फिर पोछा लगाऊंगी। तो लग जाते हैं जी, काम तो करना ही है। एक दिन बहुत मौज मस्ती कर ली <laughs> करा तो कल भी ऐसा नहीं करा नहीं, लेकिन अगले दिन और ज़्यादा बढ़ जाता है। चलो लगते हैं अपने काम पे। तो यहाँ मैं देखिए लग गई हूँ बस अपने काम पे। सबसे पहले सुबह का टाइम यही होता है क्लीनिंग करना। और जब बच्चे स्कूल जाते हैं खैर जब तो मैं अपना किचन का ही निपटाती हूँ सारा काम। और जब आंटी आती है काम करने तब भी मैं पहले किचन का करके बाद में साफ़ सफाई का करती हूँ। लेकिन जब मुझे खुद करना होता है और बच्चे भी घर में ही है, छुट्टी है, तो मैं सुबह ही पहले सफाई का काम ही कर लेती हूँ क्योंकि फिर मुझे नहाने धोना पड़ता है, मतलब उससे बाद फिर मैं पोछा नहीं लगा पाती। इस वजह से मैं सोचती हूँ कि जितना काम मेरा साफ़ सफाई का पहले ही हो जाए वो ज़्यादा ठीक है। तो यहाँ देखिए एक कमरा मैंने सेट कर दिया और दूसरे वाले जो बाहर का एरिया वहाँ पे आ गई और यहाँ पे भी मैं बेड सेट कर दूँगी। और आप देख रहे होंगे मेरे कान के फ़ोन भी लग रहा है। तो यहाँ मेरे दोनों ही काम चल रहे, काम भी मैं कंटिन्यू कर रही और बात भी कर रही। मेरी बुआ जी का फ़ोन आ रहा था तो मैं साथ साथ बात भी कर रही।
और काम भी कर रही। तो बस बाहर की जो बेडशीट वगैरह वो भी झाड़ दूंगी। और जैसा कि आपको पता है होली हम कल उधर ही खेल लेते, इधर नहीं, तो इतना गंदा नहीं था। बच्चे भी सुबह ही चले गए थे, थोड़ा बहुत इधर हमने कलर ही लगाया था तो इस वजह से ज़्यादा मतलब गंदा नहीं हो रहा था। अगर इधर खेलते तो फिर तो खैर हो ही जाता है, बच्चे खे गिराते हैं कलर वगैरह, तो इसलिए। और मैंने जो बेडशीट थी वो सारी मैंने ऐसे के ऐसे ही मतलब झाड़ के डाल दी क्योंकि वो साफ थी। तो बाहर वाली बेडशीट भी मैंने झाड़ दी। अब जो ये अंदर का रूम है एक, वो भी मैं झाड़ दूंगी। यहाँ पे भी मैं ये बेडशीट झाड़ के बिछा दूंगी। और ये जो बेड है मेरा, आप देख रहे होंगे जो इसका सिराना है, इस पर सबसे बड़ी कमी क्या है, इसमें स्पेस है अच्छा सामान रखने के लिए। और हम सब लोग क्या करते हैं, हम इतना आलस करते हैं, इतना आलस करते हैं, जब भी कुछ सामान हमें रखना होता है शाम के टाइम ज़्यादातर, तो वो सारा हम बेड के ऊपर ही रख देते हैं और सुबह ही वो मुझे डेली खाली करना पड़ता है। सबका ही, बच्चों की बुक, मेरी दवाई वगैरह या कुछ भी, फ़ोन वगैरह सब यहीं मिलेंगे। तो जी खैर रूम की क्लीनिंग करके अब साथ साथ मैं बीच बीच में अपने कपड़े भी निकालती गई, जो कपड़े धुलते गए बीच में वो भी मैं निकालती गई। और बस रह गए हैं अब सोफे झाड़ने। और सोफों के ऊपर मैंने ये बेडशीट डाल दी थी जिससे कि वो गंदे ना हो, क्योंकि कई बार ऐसा होता है हमारे हाथ पे या हमारे ऊपर भी कलर लगा रहता है कपड़ों कुपड़ों पे, तो हम बैठ जाते हैं तो गंदे हो जाते हैं। लाइट कलर वैसे आपको पता ही है। तो यहाँ पे बस फिर मैंने इसीलिए इनके ऊपर बेडशीट डाल दी थी। तो बेडशीट भी साफ ही पड़ी है, मैंने वो तय करके रख दी है बेड में फिर से, मैं जब बाद में ज़रूरत पड़ेगी तब लगा दूंगी। और बस अब जो सोफे हैं उनको भी झाड़ दूंगी अच्छे से। तो जो मेरी डस्टिंग का काम है वो हो गया है कंप्लीट। उसके बाद बस मैं लगा दूंगी पूरे घर में झाड़ू। रूम में मैंने लगा दिया पहले ही, किचन में लगा दिया है और बस अब जो बाहर का एरिया उसमें भी लगा दूंगी। वैसे तो देखो साफ पड़ा बिल्कुल, वरना तो आज के दिन जिसके भी घर में जाएंगे कलर ही मिलेगा। जो कलर थोड़ा बहुत पड़ा था वो मैंने कल ही झाड़ू लगा दी थी शाम के टाइम, तभी मैंने वो साफ कर दिया था। और गुड्डू के पापा के फ्रेंड भी आए थे उनके साथ खेलने के लिए, थोड़ा सा उन्होंने भी ऑफिस में ही खेल ली, जो होली खेल ली। ऑफिस में थोड़ा सा ख़राब सा हो रहा था, बाकी पूरा घर तो साफ ही पड़ा था। तो फिर मैंने वहाँ पे भी सुबह के टाइम ही साफ कर दिया था सारा। झाड़ू तो कल शाम के टाइम ही लगा दी थी, मतलब फिर पैरों पे लग लग के सारे घर में फैल जाता है कलर, इस वजह से। और जब फिर मैंने पोछा वगैरह लगाया तो फिर बाद में लगा दिया। और बस अब मैं करने लगी हूँ, कपड़े धुली गए थे झाड़ू लगाने के बाद, बस फिर मैं अपना कपड़े निचोड़ने लगी हूँ। और कपड़े निचोड़ने से पहले मैंने ब्रेकफास्ट बना लिया था क्योंकि देर हो जाती फिर मुझे, फिर इसके पापा को करना था काम और बच्चे भी अपनी पढ़ाई में लगे हुए थे, सुबह से उठे हुए थे, भूख लग रही थी।
तो बीच में ही मैंने अपना नाश्ता वगैरह का काम निपटा लिया था। पहले ही सिंपल ही रोटी बना दी थी, चाय से दही से खा ली थी सबने। तो यहाँ बस उसके बाद कपड़ों का मेरा काम हो गया, नीचे ओढ़ लिया मैंने सारे कपड़े। अब आ गई हूँ मैं ऊपर छत पे और अब फैला दूंगी। और अब तो धूप बहुत ज़्यादा तेज़ होने लगी, अगर सुबह ही सुबह धो देते हैं तो जल्दी सूख जाते हैं कपड़े, मतलब ज़्यादा तेज़ धूप भी नहीं लगती और दिन में तो बहुत तेज़ धूप होती है। तो मैं फैला दूंगी सारे कपड़े। तो कपड़ों का काम तो हो गया जी मेरा, अब रह गया है किचन का। तो किचन को भी समेट देते हैं फटाफट। नाश्ता तो हो गया सबका और बस मैं किचन की क्लीनिंग कर देती हूँ। तो किचन में मैं सबसे पहले जो मेरे एक्स्ट्रा बर्तन हैं, बर्तन धोने वाले, वो सारे खाली कर दूंगी। और सुबह के टाइम तो आपको पता ही है किचन इतनी ही फैली रहती है, बहुत ज़्यादा सामान भी इधर उधर फैला रहता है। तो किचन सेट करने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है सुबह के टाइम। तो जो सामान है वो सारा उसकी जगह रखना, बाकी जो बर्तन वगैरह है वो सारे खाली करना, सब कुछ एक जगह सेट करना, तो मतलब काफ़ी का टाइम लग जाता है। तो बर्तन मैंने निकाल लिए। सबसे पहला मेरा यही काम होगा कि मैं बर्तनों को धो लूँगी। और सुबह के टाइम ही सबसे ज़्यादा बर्तन होते हैं, दिन में तो इतने नहीं होते, होते तो है दिन में हम क्या करते हैं साथ साथ धोते रहते हैं, लेकिन सुबह ऐसा नहीं होता। सुबह के टाइम तो मेरे से धुलते नहीं, मैं बस एक बार ही जब ब्रेकफास्ट सब कर लेते हैं, किचन की क्लीनिंग करके, तभी मैं जाके धोती हूँ बर्तन। और सुबह होते ही ज़्यादा है, ऐसा नहीं है कि मैं रात के छोड़ती हूँ, मैं रात के कभी भी बर्तन नहीं छोड़ती, हमेशा साफ करके ही लेटती हूँ। लेकिन सुबह देखो कहीं दूध बनेगा, चाय बनेगा, दही, कभी सबके ही बहुत ज़्यादा मतलब बर्तन हो जाते हैं। तो बर्तन धोने के बाद मैंने अपनी किचन की भी, सॉरी गैस की, स्लेब की, टाइल्स की, सारी की साबुन से अच्छे से क्लीनिंग कर दी और चमका दिया अपने किचन को। अब बस हमारा लास्ट का काम रह गया है पोछा लगाना, झाड़ू वगैरह कपड़े का सब निपटा दिया, किचन का कर दिया और बस बाद में मैं लगाऊंगी पोछा। और यहाँ कृष्णा घूम रहा, मैं उसको बोल रही मैं कहा एक जगह बैठ जा, सारे को पैर पैर मत कर। और फर्श भी ठंडा, फैन भी मैंने चला रखा और फिर वो पैर पैर भी हो जाते हैं, तो मैं इसलिए कह रही। और लास्ट में मैं ज़्यादातर जैसा कुछ काम करती हूँ क्लीनिंग का तो मैं पोछा बाद में ही लगाती हूँ, वो इसीलिए मतलब बाद में आराम से साफ पड़ा रहेगा, पैर पैर नहीं होंगे, क्योंकि काम हमारा ज़्यादातर हो ही जाता है। अगर पहले ही पोछा लगा देते हैं सुबह के टाइम ही और फिर अपना किचन में या कुछ काम ऐसा कपड़े कुपड़े धोते हैं तो फिर से सारे को ऐसे ही हो जाता है। तो इसीलिए मैं ये सारा काम निपटा के बाद में ही पोछा लगा देती हूँ। तो यहाँ देखिए लगा दूंगी रगड़ रगड़ के पूरा, और <laughs> अपने हाथ का काम करा हुआ तो खैर अलग ही दिखता है। और बिल्कुल अच्छा लगता है। जो स्टैंडिंग वाला पोचा मैं उससे कभी कभी लगा तो देती हूँ, लेकिन इतनी तसल्ली नहीं मुझे होती जितनी हाथ से लगाने से होती है। ज़्यादातर मैं अपने आप पोचा हाथ से ही लगाती हूँ। तो यहाँ पूरे घर में लगा दूँगी, यहाँ लगाने के बाद फिर ऑफिस में भी लगा दूँगी पोचा। तो फ्रेंड्स मेरा काम हो गया है फिनिश, अभी अभी फिनिश हुआ और अभी बस मैं नहाई हूँ और थक गई बहुत ज़्यादा और टाइम हो गया सवा बारह। देखिए कितनी, मतलब सुबह सात बजे से लग गई थी मैं, आ, मशीन मैंने सात सवा सात बजे से लगा दी थी और अब सवा बारह बजे मेरा काम ख़त्म हुआ है। और बस अब दोपहर का शुरू हो जाएगा खाना बनाने का। और सबसे पहले तो मैं खाऊंगी चाट बना के। तुमने खा ली? बच्चों ने खा लिया है चाट बना के। ईशू तो बहुत देर की मांग रही थी मम्मा दे दो मुझे, लेकिन अब मेरा भी मन कर रहा जब मैं मैं कहा चलो मैं भी खा लेती हूँ और थोड़ा सा करूँगी रेस्ट, फिर बनाऊंगी खाना। खाने में भी देखती हूँ क्या बनाना, क्योंकि गुड्डू के पापा की आज तबीयत ज़्यादा डाउन है, उनको कोल्ड बहुत ज़्यादा हो रहा और उनके लिए देखती हूँ या तो दलिया या खिचड़ी कुछ ऐसा बनाऊंगी।
मेरे को भी दलिया चाहिए।
दलिया कल बनाया था जब तक तो खाया नहीं तुमने, वो वेस्ट ही करा। तो जी खैर चलो पूछती हूँ मैं उन्हें क्या बनाना, फिर बनाऊंगी। तो फ्रेंड्स अब हो गया शाम का टाइम और यहाँ मैं बनाऊंगी मिठाई। देखिए ये जो खोया है ये मैंने जब मंगाया था होली से पहले गुजियों के लिए तो मैंने बना लिया था, लेकिन मुझे रसगुल्ले भी बनाने थे, वो मैंने बनाई नहीं क्योंकि टाइम ही नहीं मिला। टाइम मेरा इतना बिजी था बहुत ज़्यादा, और एक तो काम त्योहार पे बहुत ज़्यादा हो जाता है, दूसरा आंटी भी नहीं आ रही, तो इसलिए ज़्यादा टाइम मतलब नहीं मिल पाया बनाने का। तो मैं सोच रही चलो अब इसका कुछ बना लेती हूँ। अभी मेरा प्रोग्राम रसगुल्लों का तो कैंसिल हो गया, मैं कहा चलो फिर किसी दिन बना लूंगी। अब मैं इसकी बनाऊंगी मिठाई। तो मिठाई बनाने से पहले सबसे पहले मैं इसको भून लूंगी, क्योंकि जो हलवाई वाला मावा होता है भुना हुआ नहीं होता, और जो हम मिठाई बनाते हैं वो भून के बनाते हैं। तो सबसे पहले मैं इसको भून लूंगी मावे को अच्छे से। तो यहाँ सबसे पहले ये है मावा। मावा लगभग मेरे पास ये 500 ग्राम है, लगभग क्या पूरा 500 ग्राम ही है। तो सबसे पहले इसको भून लूँगी क्योंकि ये थोड़ा लिक्विड सा ही होता है जो बाज़ार से लाते हैं, बाकी हम खुद निकालते हैं वो तो काफ़ी गाढ़ा और भुना हुआ होता है मावा। तो मैंने उसको भून लिया, जब तक उसने मतलब बर्तन नहीं छोड़ा तब तक भून के तैयार कर लिया। अब रख लिया है कढ़ाई, कढ़ाई में ले लिया चीनी। चीनी मैंने ली है लगभग 700-800 ग्राम के लगभग ली है, और जो मावा वो है 500 ग्राम। आप ज़्यादा या कम भी कर सकते हैं। इसमें मैंने एक गिलास पानी डाल लिया। सबसे पहले चीनी को मेल्ट कर लिया है और बस फिर पकने के लिए छोड़ दिया। जब तक चाशनी हमारी पक के तैयार होगी तब तक हम बर्तन भी तैयार कर लेते हैं। मैंने लिया परात, परात में घी लगा लिया जिससे कि जो मिठाई है वो अच्छे से निकल जाए।
तो बर्तन भी हमारा तैयार है और इधर देखिए चाशनी भी पकने लग रही है। और जो मावे वाली चाशनी होती है, मावे की Barfi की, वो हम मतलब थोड़ा सा उसके जो तार है वो तीन तार वाली चाशनी बनाते हैं, थोड़ी गाढ़ी। बाकी जो जैसा सूजी की, बेसन की या फिर ड्राई फ्रूट वगैरह डाल के बनाते हैं उसकी थोड़ी पतली होती है चाशनी। तो हमारी जो चाशनी है वो तीन तार की बनके तैयार होगी। और अब मैंने इसमें डाल लिया है मावा। गैस मैंने बिल्कुल लो फ्लेम पे कर दी। जब तक ये हमारा मावा घुलेगा तब तक बस मुझे गैस चलानी। जब मावा घुल जाएगा तो हम गैस को बंद कर देंगे। बस ये ध्यान रखना कि मावे को हम लगातार चलाते रहेंगे। तो ये चलाते हुए मैं घोल लूँगी इसे अच्छे से। तो देखिए घुल चुका है मावा, आप देख रहे होंगे। और कढ़ाई मैंने उतार दी गैस से। अब फिर मैंने इसे लगभग 10 मिनट तक ऐसे ही चलाया और जब ये गाढ़ी होनी शुरू होगी तब मैं इसको डालूंगी परात में। बस ये देखना, ये नहीं है कि हम कढ़ाई में से उतारो और डाल दो तो फिर इतनी अच्छी नहीं बनती। जितना हम उसको ठंडा करेंगे कढ़ाई में, गाढ़ी सी जब वो होनी शुरू हो जाएगी तब हम उसको मतलब बर्तन में डाल लेंगे। देखिए कितनी अच्छी होगी। ये थोड़ा गाढ़ा सा पेस्ट बन गया था तो मैंने परात में डाल लिया, मैं कहा अब जम जाएगी।
ये मिठाई देखिए जी मैंने ए, मतलब परात में कर दी है जमाने के लिए, देखते हैं जमेगी नहीं तो मैं इसको फैन के नीचे रख के आती हूँ और जब तक ये जमेगी जब तक मैं अपना किचन का काम निपटा लूंगी, बर्तन वगैरह। हो तो रही है थोड़ी गाढ़ी सी, लेकिन देखते हैं अभी <laughs> पूरा कंफर्म नहीं कि जमेगी या नहीं, तो मैं रख के फिर थोड़ी देर में दिखाऊंगी आपको।
ये मिठाई देखिए जी जम गई है बिल्कुल अच्छे से, बल्कि मेरे याद भी नहीं रही थी। और ये थोड़ी ज्यादा ही जम गई, अगर थोड़ी सी नरम सी हो तब काट दो पीस और अच्छे कटते हैं। तो जी खैर कोई बात नहीं, अब काट दूंगी। तो ये मैंने पीस काट दिए जी और देखिए कितनी अच्छी जम के तैयार हुई। वैसे मुझे आज उम्मीद नहीं थी, मुझे यूं लग रहा था ये बाजार का मावा, पता नहीं बाजार के मावे की मैंने पहली बार शायद बनाई और बिल्कुल ऐसी ही जैसी बाजार में नहीं मिलती Barfi, एकदम देखे व्हाइट कलर की, और वही है बाजार वाली। अगर आप इसके ऊपर थोड़ी सी जैसा पिस्ते वगैरह की गार्निशिंग कर देते तो ऐसी ही बन जाती Barfi जैसी बाजार से डब्बे में लाते हैं। लेकिन उसके सामने, इसके सामने वो बाजार की फीकी है बिल्कुल, क्योंकि उसमें भी और पता नहीं क्या क्या मिला हुआ है और हमने अपने आप सिंपल ही बनाई, वरना इसमें कुछ नहीं मिलाया। और देखिए जम के तैयार होगी। तो ये मिठाई हमारी बन गई और जो मेरा मावा बच रहा था वो भी काम में लग गया और अब मेरी टेंशन होगी खत्म। बस इसको रख दूंगी मैं डब्बे में, थोड़ी देर में रखूंगी, ठंडी हो जाएगी। और वीडियो को रोकती हूँ अब यहीं पे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें, subscribe करें, शेयर करें। तो फिर मिलते हैं एक और नई अच्छी सी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।